नमस्कार दोस्तों, 8 जुलाई 2022 के daily newspaper analysis में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम दो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स डिस्कशन करेंगे। पहला करंट अफेयर्स संबंधित है ercp से। दोस्तों ercp का पूरा नाम है ईस्टर्न राजस्थान, या गलती से रीजन छप गया है, ईस्टर्न राजस्थान कैनल प्रोजेक्ट, यानी पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना। दोस्तों ये भी बहुत सुर्खियों में है, इसको लेकर राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच रस्साकसी की स्थिति चल रही है। तो दोस्तों पहले देखते हैं कि रस्साकसी क्यों चल रही है। दोस्तों राजस्थान सरकार द्वारा ये मांग की जा रही है कि ercp यानी ईस्टर्न राजस्थान कैनल प्रोजेक्ट को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया जाए। ऐसी मांग इसलिए की जा रही है ताकि जो इस परियोजना की जो वहन राशि आएगी वो 90% वहन राशि केंद्र सरकार वहन करे और राजस्थान सरकार का पैसा बचे। ये मांग राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा देने की मांग की जा रही है। दूसरा, इसमें चूंकि दो स्टेट इन्वॉल्व है, राजस्थान और मध्य प्रदेश, इसलिए भी ये मांग की जा रही है। तो ये जो विवाद की इसमें जड़ है। अब इस योजना के बारे में देखते हैं दोस्तों। इस योजना में दोस्त जो दोस्तों होगा क्या कि जो ercp है उसके तहत दक्षिणी राजस्थान में जो बहने वाली नदी है चंबल नदी और उसकी जो सहायक नदियाँ हैं कुन्नू, पार्वती, काली सिंध, इनमें दोस्तों क्या होता है, वर्षा ऋतु के दौरान सरप्लस जो वाटर आ जाता है उस सरप्लस वाटर का उपयोग किया जाएगा पीने के पानी में और सिंचाई हेतु उसका उपयोग किया जाएगा। तो ये इस योजना का ऑब्जेक्टिव है। अब इस योजना से कौन-कौन से जिले लाभान्वित होंगे, तो इससे पूर्वी राजस्थान के 13 जिले लाभान्वित होंगे। दोस्तों मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि आर एस पी में भी ये सवाल आया हुआ है। तो ये जो 13 जिले हैं उसमें कोटा संभाग के 4 जिले होंगे, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़। इसके अलावा अजमेर संभाग के अजमेर और टोंक, इसके अलावा जयपुर संभाग का जयपुर, और जो पूर्वी की बात करें तो अलवर, भरतपुर, दौसा, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली। कुल मिला के तेरह जिले, तेरह जिले आपको नाम कंठस्थ होने चाहिए। तो ये इस योजना के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी थी। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये संबंधित है राज्यसभा में मनोनयन से। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति महोदय संसद के उस सदन राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं और भारत के वर्तमान राष्ट्रपति 14वें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 4 सदस्यों का, 12 में से 4 सदस्यों का मनोनयन किया है। ये सदस्य कौन-कौन है, पहले इनके नाम ध्यान होने चाहिए। pt usha, इलैया राजा, वीरेंद्र हेगड़े और वी विजयेंद्र प्रसाद गारू। तो इनके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी दे देते हैं। pt usha किसी परिचय के मोहताज नहीं है, केरल की धावक रही हैं और उन्नीस सौ चौरासी के लॉस एंजलिस ओलंपिक खेलों में 400 मीटर बाधा दौड़ में भाग लेते हुए वो कुछ ही पॉइंटों से ब्रॉन्ज मेडल जीतने से चुकी थी और चौथे नंबर पे रही थी। और तमिलनाडु के इलैया राजा की बात करें दोस्तों तो ये तमिल जो फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े संगीतकार हैं और हिंदी फिल्मों में भी ये अपना जो सॉन्ग है वो देते हैं। 2018 में इन्हें दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा बात करें दोस्तों वीरेंद्र हेगड़े की, तो ये आप कर्नाटक के रहने वाले हैं और सोशल वर्कर हैं। इसके अलावा एक मंदिर है कर्नाटक में, धर्मस्थल मंदिर, उसके सर्वोच्च धर्माधिकारी हैं। बात करें विजेंद्र प्रसाद की, तो विजेंद्र प्रसाद जो फिल्म लेखक हैं, डायरेक्टर भी, डायरेक्टर भी है फिल्मों के, और ये तमिल हिंदू हिंदी फिल्मों में भी डायरेक्शन कर चुके हैं और तेलुगु सिनेमा में इनका विशेष योगदान है। कुल मिला के जो चारों नाम है ये साउथ इंडिया से आते हैं।
इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो हाफुली आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा और निश्चित रूप से इस वीडियो से आगामी जो एग्जाम में सवाल बनेंगे तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।